हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं हूं देवी सिंह। आज थर्ड जनवरी 2023 है। आज से हम एक नया शुरुआत करने जा रहे हैं। नया शुरुआत ये है कि द हिंदू और एडिटोरियल का करंट अफेयर्स यूपीएससी और स्टेट सिविल सर्विस के सभी बच्चों के लिए प्रॉपर हिंदी में जो है the editorial sorry editorial discuss करेंगे और जो करंट पॉइंट ऑफ व्यू से जो महत्वपूर्ण चीज़ें होंगी उनको भी हम जो है डिस्कस करेंगे। और ये आपको डेली नौ बजे, कितने बजे? नौ बजे, जैसे आप जग जाओ उस टाइम पे और आपको ram ias channel पे रिकॉर्डेड सेक्शन जो है सेशन मिल जाएगा। तो आज का जो हमारा इशू है देख लेते हैं कि डीप टेक स्टार्टअप्स, जो डीप टेक स्टार्टअप्स दोस्तों क्या होता है, तो देखो डीप साइंस यानी साइंस और टेक्नोलॉजी पर आधारित नए बिजनेस को डीप टेक स्टार्टअप्स कहा जाता है। सिंपल या साधारण शब्दों में अगर आपसे कोई पूछे कि अच्छा बताओ डीप टेक स्टार्टअप्स क्या है, तो आप कह सकते हो कि भाई ये वैसे स्टार्टअप्स या वैसे बिजनेस जो साइंस और टेक्नोलॉजी पर जो है क्या हो, बेस्ड हो। लिख देता हूं, वैसे बिजनेस, बिजनेस जो साइंस और टेक्नोलॉजी, साइंस एंड टेक्नोलॉजी पर क्या हो, आधारित हो, आधारित हो, उनको deep tech, deep tech startup कहते हैं। क्या कहते हैं? डीप टेक स्टार्टअप कहते हैं। तो अब जरा थोड़ा सा इसे और समझो। अब जो ये डीप टेक स्टार्टअप्स है ना बेटा, ये सामान्यतया कि जो है ऐसे स्टार्टअप्स हैं जो कृषि, जीवन विज्ञान, साइंस यानी केमिस्ट्री, एरोस्पेस, हरित ऊर्जा, इस क्षेत्र पर काम करते हैं। हालांकि जरूरी नहीं है कि मात्र इसी क्षेत्र तक सीमित हो, मतलब ऐसा नहीं कि मात्र यही क्षेत्र, इसके सबसे प्रमुख जो क्षेत्रों में से कुछ और क्षेत्र हैं। जैसे उदाहरण के तौर पे अगर हम बात करें तो जैसे कि उन्नत सामग्री, उन्नत सामग्री, और एक नोट्स भी बनाते जाना है करंट अफेयर्स का, ध्यान रखिएगा, ठीक है। बस जो है ये कथा नहीं सुननी है। तो उन्नत सामग्री, उन्नत विनिर्माण, उन्नत विनिर्माण, उन्नत विनिर्माण, कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बोलते हैं, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, कृत्रिम बुद्धिमत्ता, साथ में जो है बायोटेक्नोलॉजी यानी इसको जैव प्रौद्योगिकी कहते हैं, बायोटेक्नोलॉजी, और क्वांटम कंप्यूटिंग, क्वांटम कंप्यूटिंग, साथ में जो है ब्लॉकचेन, रोबोटिक्स, फोटोनिक्स और इलेक्ट्रॉनिक्स। आप ये कह सकते हो कि सबसे प्रमुख जो डीप क्षेत्र यही है, सबसे जो प्रमुख डीप क्षेत्र है, ठीक है। अब देखो भाई, डीप क्षेत्र जो डीप डीप टेक या जो है हार्ड टेक पर्याप्त वैज्ञानिक या इंजीनियरिंग चुनौतियों के आधार पर प्रौद्योगिकी समाधान प्रदान करने में एक व्यक्त उद्देश्यों के साथ संगठन या स्टार्टअप कंपनी का एक क्लासिफिकेशन है, एक वर्गीकरण है, ठीक है। अब देखो जो सबसे महत्वपूर्ण बात इसमें ये आती है, जैसे यहाँ पर आप इस फोटो को ध्यान से देखिए तो इसके अंतर्गत जैसे कि आप एडवांस जो है materials, artificial intelligence, blockchain technology अभी मैंने बताया, biotech biotechnology, blockchain, robotics, drone और जो है electronics and photonics and quantum computing. इस डीप टेक्नो डीप टेक स्टार्टअप्स के अंतर्गत ये जो कुछ क्षेत्र हैं ये प्रमुख क्षेत्र हैं। अब सरकार के द्वारा जो है डीप टेक का प्रचार की अगर हम बात करें तो ये बहुत महत्वपूर्ण सेक्टर है कि भाई जो गवर्नमेंट है, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, तो डीप टेक के प्रचार को लेकर के क्या आ, कुछ उसका कदम है। तो हाँ, तो आप कह सकते हो कि भाई जो इसको लेकर के डीप टेक के प्रचार को लेकर के स्टार्टअप इंडिया प्लेटफॉर्म नंबर एक, startup India platform, India platform, ये मंच आपको याद होगा जो स्टार्टअप इंडिया प्लेटफॉर्म है 2016 में स्टार्टअप्स को प्रोत्साहित 2016 में जो है प्रोत्साहित करने के लिए इन्हें कॉरपोरेट और निवेश समूह के साथ इसको जो है एकीकृत किया गया था। अब कुछ राज्य विशिष्ट जो पॉलिसीज हैं, जैसे कि भारत में 26 से अधिक जो है राज्यों में स्टार्टअप्स जो पॉलिसी है वो एग्जिस्ट करती है। और रिसेंटली जो है दिल्ली ने दिल्ली स्टार्टअप्स नीति पारित करी है, जिसमें से उसे उम्मीद, मतलब एक उम्मीद है जिससे कि जो राजधानी और अंतर्राष्ट्रीय स्टार्टअप्स हब हब में ये क्या हो सकती है, बदल सकती है, ठीक है। अब देखो डीप टेक जो है इसकी कुछ कुछ खास विशेषताएँ जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। डीप टेक स्टार्टअप या डीप टेक की क्या विशेषताएँ हैं, तो भाई जो सबसे जो प्रमुख है कि भाई जो डीप टेक नवाचार ये जो है इनोवेटिव है, ये उसका एक बहुत मौलिक रूप है जो कि मौ, जो मौजूदा मार्केट है उसको जो है बाधित करता है या फिर एक नया विकास करता है। तो डीप टेक पर आधारित नवाचार जो है ये जो है जीवन यानी जो लाइफ साइंसेस हो गया, इकोनॉमी हो गया और समाज में एक कॉम्प्रहेंसिव परिवर्तन लाने में सक्षम भी है। साथ ही साथ अगर हम इसमें इसको लेकर के समयावधि और स्तर की बात करें तो प्रौद्योगिकी को विकसित करने और बाजार में उपलब्धता के लिए जो है डीप टेक की आवश्यकता समा जो समयावधि है वो सतही प्रौद्योगिकी विकास, जैसा कि सतही प्रौद्योगिकी का टेक्नोलॉजी का मतलब है कि जो ऊपर ऊपर हो, तो जैसे उदाहरण के तौर पे मोबाइल, वेबसाइट, इससे बहुत ज़्यादा व्यापक है, इससे बहुत ज़्यादा कॉम्प्रहेंट है। अब जैसे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को विकसित होने में एक लंबा टाइम लगता है। अभी ये पूरी तरीके से जो है विकसित नहीं है, तो एक लंबा टाइम, तो एक समय अवधि को लेकर के हम ये कह सकते हैं कि भाई इसमें जो है अभी काफ़ी जो है ज़्यादा टाइम है। दूसरा पूंजी को लेकर के, तो डीप टेक को जो है सबसे बड़ा जो इशू आता है यही पूंजी को लेकर के। अब देखो ये पूरी तरीके से जो है रिसर्च पे बेस्ड है, तो रिसर्च में अब पैसे की ज़रूरत होती है और पैसा जो प्राइवेट फर्म या तो उपलब्ध कराए या तो गवर्नमेंट फर्म उपलब्ध करवाए। अब आप देखते हो कि हमारी, खासकर हमारे जैसे जो डेमोक्रेटिक कंट्री हैं, तो डेमोक्रेटिक कंट्री में आ, कंट्री में आप ये कह सकते हो कि बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना होता है। हम बिना पब्लिक के कंसेंट के कोई चीज़ नहीं कर सकते हैं और हमारे पब्लिक के रिप्रेजेंटेटिव कौन है? पार्लियामेंटेरियंस। तो और वैसे भी हमारे जैसे डेवलपिंग नेशन में बहुत सारी समस्याएं हैं, तो कई बार ये क्वेश्चन उठने लगते हैं कि भाई जैसे टेक्नोलॉजी में हम रिसर्च में पैसा खर्च कर रहे हैं, रिसर्च का मतलब कि जैसे हम मार्स में किसी को भेज रहे हैं, तो आपने कई बहुत सारे जो है बौद्धिक लोगों को सुनते हुए देखा होगा कि ये लोग कहते हैं कि भाई अभी तो हमने गरीबी नहीं समाप्त कर ली है, कौन सा हमने गरीबी समाप्त कर ली है कि हम मंगल में जाने को सोच रहे हैं। तो कई बार ऐसी चीज़ें देखने को समझ में मतलब आती हैं, तो एक ये भी इशू है। अब भारत में डीप टेक स्टार्टअप्स की स्थिति की अगर हम बात करें तो क्या स्थिति है प्रेजेंट में, तो देखो यहाँ पर देखो थोड़ा सा कि हमारी स्थिति जो है कि 2021 के अंत में भारत में 3000 से अधिक, मतलब ये थोड़ा सा मतलब इतना भी पुराना डेटा नहीं है, लेकिन एक डेटा है कि 2021 के अंत तक में यानी 3000 से ज़्यादा डीप टेक स्टार्टअप्स हुआ करते थे, जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग यानी इसको एमएल कह देते हैं, और आईओटी, इंटरनेट ऑफ थिंग्स। आपको पता है कि आईओटी से 2019 में एक बहुत बड़ा क्वेश्चन, मतलब पूरे एक पेज का क्वेश्चन आ गया था। ये क्वेश्चन इतना आसान था, लेकिन बच्चों ने जो है इस क्वेश्चन को बिना पढ़े, क्योंकि उन्हें लगा कि यार ये तो बहुत बड़ा क्वेश्चन है, मतलब इतना बड़ा क्वेश्चन था कि पूरे एक पेज में, लगभग आधे पेज में तो था ही था ही पूरा, तो बच्चों ने इसको छोड़ दिया था। तो इसमें जो है IoT, internet of things, big data, quantum computing, robotics, phonics जो है फोटोनिक्स, ये जैसी जो यू की तकनीकों में ये क्या कर रहा है भाई, काम कर रहा है। जो भारत में ये 3000 से अधिक जो डीप टेक स्टार्टअप्स हैं इन क्षेत्रों में वर्क कर रहे हैं। अब एक नैसकॉम है, ये कहता है कि भारत में जो डीप टेक स्टार्टअप्स ने वर्ष 2021 में वेंचर फंडिंग में 2.7 बिलियन अमेरिकी डॉलर जुटाए हैं और अब ये देश की समग्र स्टार्टअप पारितंत्र का जो इकोसिस्टम है उसका मात्र कितना 12% या उसके आसपास है। और पिछले एक दशक में भारत का जो डीप टेक इकोसिस्टम है वो करीब जो पिछले 10 सालों की बात हो रही है तिरपन प्रतिशत बढ़ा है और ये अमेरिका, चीन, इजराइल, यूरोप जैसे विकसित बाजारों के लगभग लगभग बराबर है। तो एक हमारे लिए एक सबसे बेहतर बात क्या समझ में निकल के आ रही है कि थोड़ी सी चुनौतियां थी हमारे साथ, तो वो चुनौतियां क्या हो रही हैं भाई, कम हो रही हैं। साथ ही साथ देखो एक चीज और यहाँ पर आप ये देख सकते हो, तो ये तो आपने स्थिति देख ली कि क्या क्या। हाँ, एक चीज और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि भारत के जो डीप स्टार्टअप्स में बेंगलुरु की जो हिस्सेदारी है क्योंकि आप देख लो इससे संबंधित कोई भी अगर कंपनी मिलेगी तो आप ज्यादातर पॉसिबिलिटी है कि वो बेंगलुरु में उसका हेड ऑफिस होगा भारत में। तो करीब 25 से 30 प्रतिशत के आसपास जो है हिस्सेदारी किसकी है भैया, बेंगलुरु की है। कितनी? 25 से 30 प्रतिशत के आसपास। ये क्वेश्चन बना सकता है, तो प्लीज नोटिस this point. और मैं कह रहा हूं कि जो है नोट्स एटलीस्ट थोड़ा बहुत बनाते जाना, फिर जो बाकी मैं ये सारा चीज भेज दूंगा, ठीक है। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण, ये तो बेंगलुरु की स्थिति हो गई। वहीं दिल्ली एनसीआर की बात करें, जो है दिल्ली एनसीआर, दिल्ली एनसीआर, दिल्ली एनसीआर में जो है 15 से 20 प्रतिशत के आसपास की हिस्सेदारी है। और मुंबई की भी है, ऐसा नहीं मुंबई में भी मिलते हैं। तो मुंबई की जो हिस्सेदारी है वो करीब 10 से 12 प्रतिशत है। ये मेजर मेजर क्षेत्र हैं जो हमारे यहाँ पर आप ये कह सकते हो डीप टेक स्टार्टअप से संबंधित, ये इस क्षेत्रों में जो है इसकी मतलब इतना इतना एरिया जो है कवर करते हैं। अब डीप डीप टेक स्टार्टअप्स जैसे drone delivery, cold chain management, इससे लेकर के और जो है जलवायु प्रबंधन या जलवायु कार्रवाई जो है ग्रीन एनर्जी, क्लीन एनर्जी, ऐसे क्षेत्रों में ये ज़्यादा अपना जो है पैसा भी फंड हो रहा है और फोकस भी इसका यहाँ पर है। लेकिन इसमें बेटा एक समस्या है, ये मतलब चुनौतियाँ हैं, क्या चैलेंजेस हैं। अगर मान लो कि मेंस point of view से क्वेश्चन आएगा तो आजकल जितने भी क्वेश्चन बेटा आ रहे हैं वो क्रिटिकली एग्जामिन करने, जैसे बोलते हैं कि भाई इसके, इसको क्रिटिकली एग्जामिन करना है, तो आप तो ये बता दिया कि भारत में एक्चुअल स्थिति क्या है। अब इसके बाद आपने इसकी मान लो कि चुनौतियां बताना होगा कि भाई हमें किन किन चीज़ों से हमें चैलेंजेस चैलेंजेस हैं, किन किन चीज़ों का हमें सामना करना पड़ेगा। तो एक जो सबसे महत्वपूर्ण बेटा बात है कि डीप टेक के समक्ष अगर चुनौतियों की बात करें तो सबसे बड़ा इशू मैंने आपको बताया फाइनेंस, वित्त पोषण, ये सबसे बड़ी समस्या है, क्योंकि अभी तक करीब 20 प्रतिशत से कम स्टार्टअप्स को जो है मात्र फाइनेंस यानी जो है वित्त पोषण की सुविधा, मतलब जो है इसमें फंडिंग लोग नहीं कर रहे हैं। उसकी बहुत सारी वजह है फंडिंग की, अभी हम बात करते हैं कि क्या-क्या वजह हो सकती हैं। देखो पहली बात तो आप देख रहे हो कि थोड़ा सा ये जो दौर है, लोगों के पास पहले से भी पैसा बचा नहीं, और दो तीन सालों में जो कोरोना ने जो हालात खराब कर दी है, तो प्राइवेट लोगों के पास जो है, ओवरऑल की बात कर रहा हूँ मैं, किसी पर्टिकुलर बात व्यक्ति की बात नहीं कर रहा। आप कहने लगेंगे कि भाई देखो अडानी तो मतलब उसकी अचानक से बहुत ज़्यादा ग्रोथ हो गई, तो मैं उनकी बात नहीं कर रहा, मैं दरअसल बात कर रहा हूँ कि ओवरऑल अगर हम देखें तो यहाँ पर आप ऐसा कह सकते हो या ऐसा देख सकते हो कि जो है थोड़ा सा स्थिति जो है प्राइवेट फर्म्स की गंभीर है, तो पैसा वहां से जो मिलता था तो वहां से कम हो गया। अब सरकारी वित्त का जो है, सरकार के पास एक अकेला तो काम है नहीं है, तो सरकारी वित्त का जो है कम उपयोग यहाँ किया जाता है, और साथ ही ऐसे स्टार्टअप्स के लिए जो घरेलू पूंजी की जो है कमी देखने को मिलती है, और इसलिए आप ऐसे कह सकते हो कि भाई यहाँ पर एक जो है फाइनेंस को लेकर के इशू है। अब जैसे टैलेंट और market access, research guidance, deep tech के बारे में जो निवेशकों की जो समझ है, कस्टमर एक्विजिशन, और जो है लागत, तो एक ये भी इशू है, एक जो है स्किल को लेकर के, मार्केट एक्सेस को लेकर के, ये छोटा बड़ा कोई जो है, सॉरी, ये कोई छोटा इशू नहीं है, तो ये भी एक क्या है, बड़ा इशू है बेटा, ठीक है। इसके साथ साथ अगर हम बात करें जो सबसे महत्वपूर्ण है, तो देखो जो डीप टेक में जो आत्मनिर्भरता जरूरी है, जैसे हमारी आर्थिक और राष्ट्रीय सुरक्षा कुछ सामान्य प्रयोजन यानी जो, जो प्रौद्योगिकी पर जो है आधारित है। तो आज जो है चार तकनीकी युद्ध क्षेत्र हैं जो कि बहुत महत्वपूर्ण है। अब चार तकनीकी युद्ध क्षेत्रों की हम बात कर लें। अब भाई डीप टेक में आत्मनिर्भरता क्यों जरूरी है, क्यों आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आखिर जो है 21वीं शताब्दी के भारत को, 21वीं सदी के भारत को, भारत को डीप टेक में क्यों आत्मनिर्भर होना चाहिए, डीप टेक में क्यों आत्मनिर्भर होना चाहिए, आत्मनिर्भर होना चाहिए, और खास करके चार क्षेत्रों में। तो एक जो है अर्धचालक, अर्धचालक, दूसरा 5G technology, 5G technology, और जो तीसरा है इसमें जीव विज्ञान में क्रांति, बायोसाइंस में रिवोल्यूशन, और लास्ट में अटॉन जो है रोबोटिक्स, रोबोटिक्स। ये जो चार क्षेत्र हैं भारत को इन चार क्षेत्रों में भाई हर हाल में क्या होना चाहिए, आ, मतलब आत्मनिर्भर होना चाहिए। अब ये क्षेत्र सैन्य संघर्ष, जैसे कि मान लो कि हमें आप देख ही रहे हो कि चाइना के साथ हमारे आसपास जितने भी जो है पड़ोसी हैं, लगभग हम छोटे मोटे को छोड़ दें, वैसे भी उस पर भी आरोप हमारे अलग लगते रहते हैं। हमारे ऊपर आईआर वाले टीचर आपको पढ़ाएंगे कि जैसे कि नेपाल और हम बिग ब्रदर के उस पर आ जाते हैं, जैसे नेपाल आरोप लगाता रहता है, भूटान आरोप लगाता रहता है, लंका आरोप लगाता रहता है। लेकिन आप देखोगे कि हमारे जो ओवरऑल पड़ोसी हैं, खास करके जैसे पाकिस्तान और चाइना, तो इनसे हमारे सैन्य संघर्ष पॉसिबिलिटी बनी रहती है कि कब ना हो जाए, कोई मतलब वैसा नहीं रहता कि स्थिति ठीक नहीं रहती है, नॉर्मल नहीं रहती है। तो ये क्षेत्र जो है सैन्य संघर्ष हो गया। स्वास्थ्य आपात आपात स्थिति आपने देखा ही है कि कोविड के दौरान जो है दूसरी जब लहर आई तो आप कितना मतलब एक देखा कि लाश जो है गंगा में तैर रही थी। तो ये कहीं ना कहीं ये जो स्वास्थ्य जो आपात स्थिति है हम उसके लिए तैयार नहीं थे, और ये जो देखने को मिला। और प्राकृतिक आपदाओं के प्रति संवेदनशीलता, अभी मैं आपको बता दूं जोशी मठ में जो है ना कि करीब 500-600 घर जो हैं वो मतलब वहां जो है जमीन धंस रही है और 500-600 घरों में दरारें आ गई हैं।
अब और कई बार आपने देखा होगा कि जो है जो लैंडस्लाइड हो रहा है या फिर अन्य प्रकार की जो है प्राकृतिक आपदाएं हैं, तो इनके प्रति जो है संवेदनशीलता। तो अगर हम डीप टेक में इनके माध्यम से अपने आप को आत्मनिर्भर बना लें और चीज़ों को डेवलप्ड कर लें, तो हम इन सारी चीज़ों से लड़ना सीख जाएंगे। तो इस वजह से इक्कीसवीं शताब्दी के भारत को डीप टेक में जो है आत्मनिर्भर होना जरूरी है, क्योंकि हमारे जो पड़ोसी हैं वो कहीं ना कहीं हमें जो है छेड़ रहे हैं। तो हम सैन्य व्यवस्था के आधार पर अपने को मजबूत करना है, स्वास्थ्य स्थिति में अगर कुछ इशू आता है तो मजबूत करना है, और प्राकृतिक जो है आपदाओं के प्रति अपने को संवेदनशील बनाना है। अब ये दोहरे उपयोग वाले हैं, इनमें देखो प्रवेश के लिए कुछ बाधाएं हैं, जैसे कि मैंने बताया कि सबसे बड़ा जो चैलेंजेस है, जो चुनौती है, वो फाइनेंस की है। और जो है अभी जो है भारत एक तरीके से इनिशियल फेज में है, अभी ये जो है सीढ़ियां चढ़ ही रहा है। तो ये कुछ जो है, अब देखो वित्त पोषण की एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है। यहाँ पर अगर हम डिस्कस कर रहे हैं तो ये जान लेना चाहिए कि एक महत्वपूर्ण भूमिका क्यों, क्योंकि देखो थोड़ा सा डिस्कशन वाइड हो रहा है, एक कॉम्प्रहेंड हो रहा है, तो परेशान नहीं होइएगा। मैं बार बार आपको बोल रहा हूं कि आपको देखो करंट को अगर सिर्फ इवेंट के तौर पे पढ़ोगे तो कुछ नहीं होने वाला है। करंट को दरअसल आप अपने सब्जेक्ट से जोड़कर, अब जैसे कि ये आप देखोगे कि इकोनॉमी और इकोनॉमी के साथ साइंस एंड टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ है। हम अगर करंट की बस कुछ पॉइंट और घटनाएं पढ़ लेते इससे कुछ नहीं होने वाला है। तो सबसे जो महत्वपूर्ण बात है बेटा कि आप इसको जो है अपने सब्जेक्ट से जो स्टैटिक पोर्शन है उससे जोड़कर समझें, तब करंट का जो है वाकई में जो आपको नीड है आप परीक्षा के लिहाज से, तब आपको इसका फायदा मिल पाएगा। लेकिन हाँ, मैंने आपसे कहा कि भाई जो है वित्त पोषण की जो है महत्वपूर्ण भूमिका को लेकर इसमें हमें बात करना चाहिए। देखो भाई, भारतीय स्टार्टअप संस्कृति जो है ई कॉमर्स और फिनटेक के आसपास जो है फल फूल रही है। अब आजकल आप देख रहे हो ना, ई कॉमर्स का अपना जो है, जब जो भी ई कॉमर्स कंपनियां खूब फल फूल रही हैं, फिनटेक जो कंपनियां हैं वो मतलब खूब फल फूल रही हैं। तो यहाँ पर उन्नत सामग्री, क्वांटम टेक्नोलॉजी, क्वांटम प्रौद्योगिकी जैसी जो गहरी तकनीकी क्षेत्र में हम जो है क्या हो रहे हैं, पिछड़ रहे हैं। अब डीप टेक के क्षेत्र में स्टार्टअप से फंडिंग विकसित नहीं हुई है और इसमें जो है बाधा आई है। अब संयुक्त राज्य अमेरिका हो गया, इजराइल हो गया, उत्तरी अटलांटिक जो संधि संगठन जो क्षेत्र हैं, तो इन देशों में जो है, और सरकार अभी भी डीप टेक के लिए धन का कोई बहुत बड़ा पैसा मतलब अलॉट ही नहीं कर रही है। साथ में अत्याधुनिक के साथ जो है गहरी तकनीकी, डीप टेक्नोलॉजी और क्षमता में जो क्वांटम जंप बौद्धिक संपदा ये बनाता है आपको। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात है बेटा कि भाई जो है रक्षा उन्नत जो अनुसंधान परियोजना एजेंसी है, रक्षा अनुसंधान और विकास निदेशालय यानी डीआरडीओ हो गया, ठीक है। तो ऐसी जो है एजेंसियों के माध्यम से अरबों डॉलर का जो है वित्त पोषण जो है प्रवाहित होता है। तो इस क्षेत्र में थोड़ा सा हमें वित्त पोषण करना चाहिए ताकि हम जो है अपने आप पे क्या हो सके, आप ऐसा कह सकते हो कि आत्मनिर्भर हो, हो सके। और इन फंडिंग ने जो है इन देशों में उद्योग और शिक्षा विचार की कई जो है खाई को पाटने में इनने मतलब एक वो हासिल किया है, जो एक बेंचमार्क है। लेकिन भारत में अभी ये समस्या बनी हुई है, तो थोड़ा सा समझना पड़ेगा। अब डीप टेक में जो है फंड की कमी क्यों है? आपसे को, कोई भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि भाई आखिर क्या हो जाएगी डीप टेक में फंड फंड की कमी है, तो आप कह सकते हो कि भाई विश्व स्तर पर जो है उद्यम पूंजी डीप टेक में निवेश करने में सतर्क है और भारतीय उद्यम पूंजी परिस्थितिकी तंत्र जो है उससे अलग नहीं है। तो एक ये समस्या है, जैसा भी हम दुनिया का रुख देखेंगे वैसे ही देखने को मिलता है। अब निवेशक डीप टेक को नहीं समझ रहे हैं ना, एक ये थोड़ा सा डीप टेक आप इसके नाम से ही जरा समझिए, तो ऐसी तकनीकों में निवेश करना लोग पसंद ही नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये जो प्रौद्योगिकी लाभ जो है उत्पन्न करने में थोड़ा सा टाइम लगता है, लंबा समय लगता है। और लोगों को क्या क्या चाहिए कि जो है देखो भौतिकतावादी दुनिया में जो है इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन, उन्हें मतलब तुरंत जो है प्रतिफल चाहिए। तो एक ये भी तो इशू है ना। लेकिन अगर आप टेक्नोलॉजी में पैसा लगाओगे तो ये थोड़ा सा देर में पैसा जो है रिटर्न आता है। भाई भारतीय निवेशक की जो मानसिकता है कुछ वर्षों के भीतर जो है मुनाफा कमाने की रही है, तो इसलिए शिक्षा जगत, उद्योग जगत, इसके बीच जो है ना थोड़ा सा वो क्या है कि एक इशू आ रहा है। अब डीप टेक्नोल डीप टेक्नोलॉजी जो है लगभग हमेशा दोहरे उपयोग वाली होती है। कैसे दोहरे उपयोग वाली? उदाहरण के लिए कि जैसे जीपीएस, गूगल मैप, ऊबर के लिए जो है आवश्यक है, और साथ में आपको मैं बता दूं कि आ, ये अपने लिए जो है जैसे कि लड़ाकू जेट जो है नेविगेशन के लिए, मिसाइल सिस्टम के लिए, तो इसके दो महत्वपूर्ण पहलू हो गए ना कि एक तो हम घरेलू उपयोग के लिए जो सामान्य चीज़ें हैं उसके लिए, और दूसरा जो है हम सोफिस्टिकेटेड चीज़ों के लिए। वहीं जो पश्चिमी जो है देश व्यावसायिक रूप से उपलब्ध प्रौद्योगिकी की सैनिक उपयोगिता बढ़ाने की ओर जो है वो लगातार जो है बढ़ रहे होते हैं, और हमें इस तथ्य से जो है अवगत होने की जरूरत है कि भाई सामरिक प्रौद्योगिकी अकेले वाणिज्यिक उद्योग का जो है बोझ नहीं बन सकती है। तो एक ये भी तो स्थिति है ना। और दूसरा सबसे महत्वपूर्ण बात अगर हम बेटा करें कि इसमें जो डीप टेक को निधि के लिए जो सीएसआर और कर प्रोत्साहनों को हमें क्या है पुनर्निर्देशित करना चाहिए। सीएसआर जो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना, तो जो सीएसआर को हमें मतलब एक ऐसा कर देना चाहिए कि भाई इसका कुछ जो हिस्सा है वो डीप टेक को ही जाए। जैसे आपको उदाहरण के तौर में आपको मैं बता दूं कि जो इंडियन इकोनॉमी के अंतर्गत आरबीआई ने एक ऐसा प्रयास किया था कि कुछ ऐसे जो प्रायोरिटी सेक्टर वाले एरिया थे, तो प्रायोरिटी सेक्टर में मतलब जो है 40% पैसा जाना ही चाहिए और उसमें एग्रीकल्चर सेक्टर में जो है 18% पैसा जाना ही चाहिए। अब जब ऐसा सरकार कर देगी कि भाई जो है डीप टेक्नोलॉजी जो सीएसआर का कुछ पैसा है, सोशल कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी जो, तो ये पैसा हर हाल में इतना परसेंट डीप टेक को जाना चाहिए, तो एक ये भी तो हो जाएगा ना। तो इस ये भी ऐसी चीज़ें जो है बाउंडिंग करना पड़ेगा हमें, ठीक है। तो डीप टेक से संबंधित आपने जो है चुनौतियां देख ली, ठीक है।
अब ये सारी चीजें हैं, इससे संबंधित अब मैं ये मान के चलता हूं कि कोई डाउट नहीं होगा। एक काम करते हैं कि एक क्वेश्चन हम देख लेते हैं। ये क्वेश्चन आप देखिए कि ये जो है लास्ट ईयर कुछ क्वेश्चन पूछा गया है और हम प्रयास करेंगे कि डेली जो है ना एक या दो क्वेश्चन जो लास्ट ईयर पूछे गए हैं वो भी डिस्कस कर लें। दो क्वेश्चन, एक जो लास्ट ईयर पूछा गया है इससे संबंधित और जो पूछा जा सकता है। तो अटल जो है नवाचार मिशन, अब कल से आंसर नहीं रहेगा, आज तो आंसर है। अटल जो है नवाचार मिशन किसके तहत स्थापित किया गया? तो ये जो है नीति आयोग के तहत जो है अटल जो नवाचार मिशन है इसके अंतर्गत क्या किया गया था, स्थापित किया गया था। देखो थोड़ा सा इसके बारे में सुन लो। देखो अटल न्यू इंडिया चैलेंजेस को नीति आयोग ने अटल इनोवेशन जो मिशन है इसके तहत लॉन्च किया और इसका जो उद्देश्य है वो नवाचार हब, ग्रैंड जो है चैलेंजेस, स्टार्टअप्स, व्यवसाय और जो अन्य जो है स्वरोजगार गतिविधियों, विशेष करके जो टेक्नोलॉजी संचालित क्षेत्र हैं उनको बढ़ावा देने के लिए एक मंच के तौर पे जो है ये काम करता है। दूसरा कि वर्ष 2021 में जो नैसकॉम द्वारा जो है शुरू किए गए जो डीप टेक क्लब है, तो डीटीसी 2.0 डीप टेक क्लब, इसका 2.0 उद्देश्य जो है उन 1000 से अधिक, कितना, 1000 से अधिक फर्मों पर प्रभाव को बढ़ावा देता है, जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो गया, मशीन लर्निंग हो गया, आईओटी हो गया, रोबोटिक्स हो गया, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी हो गया, तो ऐसी जो है तकनीकों तकनीकों का जो है लाभ उठा रही है। तो ये ध्यान रखिएगा कि इसका तो आंसर सी नंबर है। एक जो है मैं एक काम करते हैं, सॉरी, कि आपको मेंस point of view से जो हमने पढ़ा उससे संबंधित मैं आपको कुछ क्वेश्चन देता हूं जो कि क्या करके लाना है, आपको सबमिट करना है। और सबमिट कहाँ करोगे, ये नंबर है मेरा nine five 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 zero three one four two seven, इस नंबर पे आपको सबमिट करना है। तो क्वेश्चन जरा लिखो, क्वेश्चन जो है महत्वपूर्ण है, मेंस point of view से डेली एक क्वेश्चन भी दूंगा मैं, ठीक है, अभी बढ़ा लेंगे अभी तो। तो एक क्वेश्चन है आपका जो है जीएस पेपर थर्ड से। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये है कि डीप टेक से आप क्या समझते हैं, डीप टेक से आप क्या समझते हैं, आप क्या समझते हैं, डीप टेक से आप क्या समझते हैं? किसी देश की सामरिक हितों को सुरक्षित करने के लिए, किसी देश के किसी देश के सामरिक हितों को हितों को सुरक्षित करने के लिए, सुरक्षित करने के लिए करने के लिए, सुरक्षित करने के लिए एक महत्वपूर्ण क्यों है? करने के लिए यह महत्वपूर्ण क्यों है? यह महत्वपूर्ण क्यों है? ये महत्वपूर्ण क्यों है? भारत में डीग क्षेत्र क्षेत्र में अविकसित होने के कारण, भारत में डीप टेक डीप टेक क्षेत्र के अविकसित होने के कारण, अविकसित होने के क्या कारण है? अविकसित होने के होने के क्या कारण है? क्या क्या कारण है? होने के क्या कारण है? उन्हें संबोधित करने के उपाय सुझाएं, यानी उपाय सुझाएं, सिंपल सा लिख लो, उपाय सुझाएं, उपाय सुझाएं। ये आपका क्वेश्चन है। तो ये लिख के जो है इस नंबर पे सौंपना है। डेली नाइन ए एम, ध्यान रखिएगा, डेली नाइन ए एम पर आपको जो है मिल जाएगा। आज इतना ही है महत्वपूर्ण आपके लिए, तो इतना ही डिस्कशन करते हैं। बाकी जैसे चीज़ें हमारी जो है कम कमेंगी बढ़ेंगी वैसे हम क्या कर लेंगे, आगे शुरू कर लेंगे, ठीक है। अगर कोई भी जानकारी चाहिए तो इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हो। Thank you very much.